Hi everyone, my name is Deepak Gupta. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं interview related questions, right? Write a program to remove repeated या आप बोल सकते हो duplicate characters from a string in Java. Clear है पॉइंट? सो बेसिकली कोई एक string है, उसके अंदर जो कैरेक्टर्स रिपीट हो रहा है ना उसको रिमूव करना है। और ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है इंटरव्यू में, राइट? सो वन से लेके एट तक जो इंटरव्यू क्वेश्चंस हम कवर कर चुके हैं, अगर जहां आपका छूट गया तो आप प्रीवियस वीडियो एक बार देख लो। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये सारे, ठीक है। ये सारे क्वेश्चंस है string क्लास का जो Java में है, ठीक है। चलिए अब एग्जाम्पल समझते हैं हम लोग थोड़ा सा। मैं कोई एक string ले लेता हूँ यहाँ पे, S T R equal to मैंने यहाँ पे लिया दीपक, ठीक है। ये string ले लिया। अब ये जो string जो रिपीट हो रहा है ना कैरेक्टर्स, उसको हटा देना। जैसे ई आपका रिपीट हो रहा है तो आपका आउटपुट क्या आना चाहिए, आपका आउटपुट आना चाहिए डी ई पी ए के, ये आना चाहिए। क्लियर है ना, ये आपका आउटपुट में आनी चाहिए। जो आपका रिपीट हो रहा है कैरेक्टर्स वो रिमूव हो जाना चाहिए। क्लियर है पॉइंट? चलिए थ्योरेटिकल तो समझ गया, प्रैक्टिकल करते हैं। तो मैं यहाँ पे एक फाइल बना लेता हूँ S T R sixteen dot Java के नेम से। फाइल का नेम कुछ भी दे सकते हो। क्लास बना लिया मैंने माई string, ठीक है। एंड then यहाँ पे मेन मेथड, यूजर से इनपुट लेना है तो आप क्या करो, इंपोर्ट कर लो स्कैनर क्लास को, Java डॉट यूटिल पैकेज के अंदर होता है डॉट स्कैनर, ठीक है। एंड यहाँ पे मैं एक ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लूंगा स्कैनर का, input reference variable equal to new, then scanner, यहाँ पे लिखना है आपको सिस्टम डॉट इन, ठीक है। एंड देन यूजर को एक मैसेज दे देता हूँ, system dot out dot print L N, मैंने एक मैसेज दिया enter a line of string, line of string enter करो। चलो जैसे यूजर ने इनपुट किया, हम क्या करेंगे, string टाइप के वेरिएबल में उसको रख लेंगे S T R equal to input dot next line की मेथड की हेल्प से। क्लियर है पॉइंट? सपोज इसमें मैंने यूजर से यूजर इंटर किया लाइक दीपक, तो दीपक जो है आपका कहाँ पे स्टोर हो गया, D double E P A के दे दो दीपक, ये आपका एस टी आर वेरिएबल में स्टोर हो गया जो string टाइप का है। क्लियर है पॉइंट? एंड देन एक वेरिएबल ले लेता हूं मैं जिसमें बेसिकली स्टोर करवा दूंगा, R E S empty string ले लिया है। क्लियर है पॉइंट? डन। चलिए अब यहाँ पे लूप लगा देता हूँ, फॉर लूप इस string को ट्रेवर्स करने के लिए equal to zero I less than S T R dot length method, ठीक है, then I plus plus. Clear है पॉइंट? string को ट्रेवर्स करवा लेंगे। एंड देन यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, इसको कैरेक्टर में C H equal to S T R dot char at और इसको हमने कैरेक्टर में बेसिकली कन्वर्ट कर लिया, ठीक है ना। इसको प्रिंट करके देखते हैं हम लोग कि ये कैरेक्टर में आपका कन्वर्ट हुआ कि नहीं। सी एच को मैं प्रिंट करके देखता हूँ, ठीक है। चलिए तो मैं यहाँ से कंपाइलर ओपन कर लेता हूँ, एक एक लाइन हम लोग रन करके देखते जाते हैं, ठीक है। सी डी डेस्कटॉप पे जाना है, डेस्कटॉप पे मेरा फोल्डर है सी डी Java नाम का folder, then Java C S T R sixteen dot Java file का नेम है, देखो कंपाइल्स फाइन, क्लास का नेम है माई string. चलिए तो ये देखिए मैं यहाँ पे लिखता हूँ दीपक, और ये देखो बिल्कुल हमारा यहाँ पे कैरेक्टर में देखो कन्वर्ट हो चुका है। क्लियर है पॉइंट। अब क्या करना है, यहाँ पे कंडीशन लगाना है। कंडीशन क्या लगाना है भाई, मैंने यहाँ पे कंडीशन दिया इफ जो आर ई एस है डॉट कंटेंट्स मेथड यूज करना है सी एच, अगर जहाँ ये कंटेंट्स करता है तो आप क्या कर दो इसको कंटिन्यू, कंटिन्यू एंड उसके बाद यहाँ पे आपको करना है इसको R S plus equal to C H. Clear है पॉइंट, डन। और इस सी एच को यहाँ से हटा के आप इसके लूप के बाहर जाके प्रिंट कर दो। अगर जहाँ ऐसा करोगे तो एक एरर आएगा, अभी देखते हैं, क्योंकि ये कंटेंट्स मेथड जो होता है ना वो string पे वर्क करता है, ठीक है। हमने कैरेक्टर दिया है तो let me check, देखो यहाँ पे बिल्कुल character can not be, can not converted to char sequence. Clear है पॉइंट। तो इसके लिए आप क्या करो भाई, यहाँ पे लगा दो string, then इसका एस वेरिएबल दे दो और यहाँ पे कर दो एम्प्टी string के साथ कॉन्कैट प्लस। क्लियर है पॉइंट। अब चला के देखते हैं, ठीक है। I hope कि now it will work. तो यहाँ पे सी एच, हमने जहां जहां पे सी एच लिया वहां पे क्या करोगे, एस पास कर दोगे, क्योंकि हमने रेफरेंस वेरिएबल चेंज कर दिया, एस, एंड then यहाँ पे प्रिंट करा दोगे आप किसको, आर ई एस को, ठीक है। आर ई एस को प्रिंट कराओगे, एस को नहीं, ठीक है। चलिए अब इसको हम चला के देखते हैं एक बार, कंपाइल्स फाइन। मैं यहाँ पे लिखता हूँ दीपक, तो देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, रिपीट जो हो रहा था कैरेक्टर्स उसको क्या किया, रिमूव कर दिया यहाँ से। क्लियर है, जो रिपीट हो रहा था। तो यहाँ पे क्या होगा, जो कंटेंट्स करता है, कंटेंट्स मेथड आपको पता है, हमने ऑलरेडी डिस्कस कर रखा है। अगर जहाँ यहाँ पे कोई कैरेक्टर कंटेंट्स करता है तो क्या करेगा उसको वो कंटिन्यू, कंटिन्यू मतलब करंट इटरेशंस को क्या कर देगा, स्किप कर देगा, ठीक है। एंड देन यहाँ पे क्या कर देगा, उसमें उसको अगर जहाँ रिपीट हो रहा है तो वो चीजें यहाँ स्टोर नहीं होगा। क्लियर है पॉइंट, डन। चलिए अगर जहाँ मैं कोई और वैल्यू देता हूँ, सपोज करो मैंने यहाँ पे एक और दे देता हूँ A B C A B C, ठीक है, एंड देन इंटर करता हूँ। देखो यहाँ पे जो ए बी सी रिपीट हो रहा था उसको रिमूव कर दिया। क्लियर है पॉइंट, आई होप क्लियर है। ये है आपका क्वेश्चन, ये बहुत बार पूछा गया इंटरव्यू में। क्लियर है पॉइंट, ये सारी चीजें आपको पता है, ये सारे प्री डिफाइंड मेथड है, we have already done in the previous lecture, right. Clear है। केयर एट मेथड क्यों यूज करते हैं, जो आपका यहाँ पे string ट्रैवर्स हो रहा है उसको कैरेक्टर में कन्वर्ट करने के लिए। देन हमने यहाँ पे ये मेथड यूज किया ताकि हम चेक कर सकें कि इसके अंदर जो कंटेंट्स करता है कि नहीं कंटेंट्स करता है, करंट के अट्रेशन ये क्या करेगा, स्किप कर देगा, ठीक है। क्लियर है पॉइंट। एंड देन यहाँ पे लास्ट में रिजल्ट को प्रिंट करा दिया है, ठीक है। चलिए आप इसको नोट कर लो, नोट करके प्रैक्टिकल करो। ये भी क्वेश्चंस बहुत बार पूछा गया इंटरव्यू में, ठीक है। इसको नोट करके प्रैक्टिकल करो। क्लियर है। एंड लाइक करो, कमेंट करो, सब्सक्राइब करो यार। मिलते हैं next video. Thank you, bye bye.